हाय फ्रेंड्स, आज मैं ऐसे लड्डू की रेसिपी लेके आई हूँ जिसको खाने से आप सुबह का नाश्ता भूल जाएँगे। आप एक लड्डू खा लेंगे तो आपका नाश्ता पूरा हो जाएगा और ये बहुत ही हेल्दी है और कम सामग्री में बनाए जाते हैं। इसके लिए Desi ghee लेंगे। ये मैं Desi ghee ले रही हूँ और इसको गर्म होने के लिए रख रही हूँ। जब ये घी अच्छे से गर्म हो जाए तब उसमें आटा डालेंगे और आटा को सेकेंगे। इसको कम आंच में सेकना है और इसको जब तक सेकना है जब तक ये अच्छा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और इसमें भीनी भीनी खुशबू आने लगे, जब तक इसको आटे को घी में सेकेंगे। फिर मैं एक कढ़ाई में घी डाल के उसको गरम कर रही हूँ और जब ये घी गरम हो जाए उसके बाद मैंने इसमें थोड़ी सी गाद डाली है। ये खाने वाली गाद है, इसे ड्राई फ्रूट्स कहते हैं। इस गाद को डाल के इसमें सेक रहे हैं। फिर इसके बाद ये बादाम मैंने थोड़ी टुकड़े करके रखी थी और मैं इसे बादाम को सेक रही हूँ। फिर मैंने काजू लिए हैं, ये काजू भी, भी सेक रही हूँ घी में, ये अच्छे से काजू सिक जाएँगे। फिर इसमें chiroji दाना भी मैं सेक रही हूँ, ये भी अच्छे से घी में सिक जाए chiroji दाना, ये भी बहुत अच्छे लगते हैं खाने में और बहुत ही पोष्टिक है। फिर इसमें मैंने नारियल पाउडर डाला है, कम से कम ये एक कटोरी भर के नारियल पाउडर है, इसको भी सेका जा रहा है, ये भी बहुत अच्छे से सिक जाएगा और ये भी बहुत अच्छे लगते, लगता है लड्डू में। ये सिके हुए ड्राई फ्रूट्स को सारे को एक प्लेट में निकाल लेंगे और फिर एक कढ़ाई लेंगे और उस कढ़ाई में गुड़ डालेंगे और गुड़ को मेल्ट होने के लिए रखेंगे। उसमें थोड़ी सा पानी डालेंगे, बिल्कुल आधा कप या आप थोड़ी सा ही डालना, दो तीन चम्मच, जिसमें ये अच्छे से मेल्ट हो जाए गुड़। इतना पानी यूज़ करना है इसमें, ज़्यादा पानी नहीं यूज़ करना। और ये गुड़ देखिए कितने अच्छे से मेल्ट हो गया है, पूरा पिघल गया है और ये बहुत अच्छे से गर्म है। अच्छा, मतलब इसको देख लेना है कि ज़्यादा एक तार की चाशनी ना हो, थोड़ी अच्छा ही हो और ये लड्डू लायक ऐसा गुड़ होना चाहिए।
फिर इस सिके हुए आटे में ये पिसी हुई सौंठ पाउडर डालेंगे। सौंठ पाउडर आपके अनुसार है कि आप कितना तीखा खाते हो उस हिसाब से। फिर मैंने मूंगफली डाली है, फिर ये मैंने सिकी हुई गाद डाली है और ये ड्राई फ्रूट्स का मसाला डाला है। ये सब ingredients इसमें मिलाएँगे और सब अच्छे से मिला लेंगे, ये ऊपर नीचे करके कि ये समान रूप से मिल जाए। फिर ये बेसन के सेव बनाए थे पहले से और फिर ये बेसन के सेव इसमें बना ली, डाल दिए जाएगा। ये भी खूब अच्छे से मिला लेंगे इसमें। फिर इसमें पिघला हुआ गुड़ डालेंगे। गुड़ डाल के इसको अच्छे से मिला लेंगे, ऊपर नीचे कर लेंगे ये जिसमें गुड़ अच्छे से इस सामग्री में मिल जाए और ऐसा मिल जाए कि इसमें गुड़ जैसा ये बंधने लगे। फिर इसको गुड़ की तरह, गुड़ जब अच्छे से मिल जाएगा इसको फिर बांध लेंगे और अच्छे गोल गोल लड्डू बना लेंगे। देखिए ये कितने सुंदर अच्छे गोल गोल लड्डू बन रहे हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक शेयर एंड कमेंट्स कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल दबा।